नमस्कार आदाब सत्स्रियकाल दोस्तो मैं हाँ सर्बजीत सिंग हाजिर हाँ प्रोग्रम लेके किताब बांदे पन्ने आज तुसी सुनोंगे बोरिस पॉलेवाई दी लिखी होई विश्व परसिद किताब असली इंसान दी कहानी दा दूसरा पाग पाइलेट अलेकसेई मेरे से येव दूरी कैंची विच फस गया सी हवाई लडाई विच ए पैड़ी तों पैड़ी चीज है जेड़ी किसे नाल वापर सक दी है उस दा सारा आसला खतम हो चुका सी जदों जर्मन हवाई जहाजा ने उसनू केर लिया ते बच निकलन दा मौका देते बिना ओ उसनू आपने अड़े वाल लिजान दी कोशिश करन लगे होया एंज के लेफटी नेंट मेरे से येव दी कमान हेट एक लडाका हवाई जहाजान दा दस्ता इल हवाई जहाजान दे रखवाले दस्ते वजों गया इनना इल हवाई जहाजाने दुशिमन दे हवाई अड़े उत्ते हमला करना सी उनना दी ए दलेर कारवाई बहुत सफल रही सतोर मोविक जिनना नू के पैदल फौज विच उड़ने टैंक क्या जन्दा सी द्यार दे द्रखता दियां टीसियां नू लग पग छुन्दे होय चुप चाप बिल्कुल हवाई अड़े तक चले गए जित्ते किन्ने सारे वड़े ट्रांसपोर्ट जुंकर कतारा मेच खड़े सान। अकार अड़े उत्ते दोड़े फिर्दे सपष्ट दिखाई देते। उसने देख्या के जम के सकत होई बर्फ उत्ते ट्रांसपोर्टर हवाई जहाज एक तरह नाल रींग रहे हन। उन इस तोर मोविकानू मुड मुड के हमले ली वापस आंदें देख्या। ते एवी दे सई एक मारू गलती कर बेठा। हमले दे हलके दी चौकसी नाल राखी करन दी था उसने आपने आपने आपनू जिवे कैंदे ने बै सोखेई शिकार दे चांसे वेच आजान देता। उसने टुब्बी मारी ते एक ट्रांसपोर्ट जहाज उते जिड़ा आजे जमीन तो थो गोलिया नाल विन देता। उसने आपने आप उते इना यकीन सी के उसने दुशमन दे हवाई जहाज नू जमीन ते डिगदया देखन दी वीपरवाना कीती। अडे दे दुझे पासे एक होर जुंकर हवावेच उठया। अलेकसई उदे मगर गया। उसने हमला कीता। पर स कई वारी गोलिया वरा आके इसनू हेठां सोट देता। जुंकरानू हेठां सुटन नाल जित्थे अनन्त जंगल दे लहरा रहे हरे सागर विच्चों तुएंदा एक काला थाम निकल रहा सी दो वारी जेतू अंधाज नाल चकर लौन तो मगरों उसने आपने हवाई नू वापस दुश्मन दे हवाई अड़े वाल लायांदा। पर उथे पुझजन तों पहला उसने आपने तेन हवाई जहाजा नू नू मेसरा नाल लड़दे देख्या। जिन्ना नू परताखत और उत्ते स्तोर मोविकां दे हमले नू पछाडन लई जर्मन हवाई अड़े दे कमांडर ने बुलालया सी। जर्मन हवाई जहाज उन्ना नालो तेन गुणा सन। परतावी हवाई बड़ी दलेरी नाल उन्ना उत्ते टोटप है। ते उन्ना नू स्तोर मोविकां तो दूर रखन दी कोशिश करना लगे। ओ दुश्मन नू दूर लजाई जा उसने एक निशाना चुनेया ते आपने दंदा दी कचीची परदया होया लड़ाई वेच जाको दया। उसने जेड़ा निशाना चुनेया सी ओ एक ऐसा मेशर सी जेड़ा बाकी दया नालो जरा वाख हो गया सी ते परताखत ओर उत्ते ओ भी शिकार दी पाल वेच सी। दुश्मन दा हवाई जहाज अशोई लंग गया। उसने सोचय ए नहीं हो सकदा के अलेकसई दा निशाना खुंज गया वे। निशाना नेड़े सी साफ सी साफ दिखाई दे रहा सी। ओ तेरी असला। अलेकसई ने अंदाजा लाया ते एक दम एक ठंडी जाई कंपनी उस असला खतम कर लिया सी। पर दुश्मन नूँ हा लेस गल्दा पता नहीं सी। अलेकसई ने लड़ाई वेच शामल वो जान दा फैसला कीता। तांग एक टोकाट गिंती दी तनासब नूँ ठीक कीता जा सके। पर उसनू एक गल्ती लग गई। जिस लड़ा का हवाई जहा उपर उसने असफल हमला कीता सी। उसनू कोई बहुत तजर्बेकार ते निगा रखन वाला पाइलट चला रहा सी। जर्मन नूँ पता लग गया सी के उस दे दुश्मन दा गोली से का खतम हो गया है। उसने अपने साथिया नू हुगम दे देता। चार मेसर बाकी दिया नालों वाख होए ते उन्नाने अलेकसेई नू केर लिया। एक एक पास्याँ वाल ते एक एक हेठा ते उपर। ट्रेसर गोलीयां चलाँदे होए जिणिया नीले असमान वेच साफ दिखाई दे रिया सान। उन्नाने उसनू रा मनवाना शुरू कर देता ते दूरी कैंच वेचे केर लिया। अलेकसेई नू पता लग गया के ओ इन्ना हवाई पेडियां दे पंजयाँ में चागया है। ते प्रतक तौर उत्ते ओ उसनू मजबूर करना चाउंदे हन के ओ उन्ना दे हवाई यड़ेवल ओड चले। तांके ओ उसनू कैदी बना सकन। कैदी बना ल चला के ओदा रार रोक लेंदे। उस दे चेरे उते डर उक्रया प्यासी। मेरे से येवने कोट के अपने धंद मीचे अपने इन्जन दी रिफ्तार पूरी तरह छट दिती। ते खड़ी हालत विच आके उस हवाई जहाज दे हेठां गोता लौन दा यतन कीता। जड़ा उसनों जमीन वाल दबार्या सी। दुश्मन दे हवाई जहाज दे हेठों ओ निकलन विच सफलो गया। पर उस जर्मन ने एन मौके सिर मशीन गना चला देतीया। अलेकसाई दे इनजन दा तेल खतम हो गया ते विच विच इस दी तड़कन रुकन लग पई। सारा हवाई हवाई जहाज कंबन लग पया जिमें के उसनों मारू बखार चड़या होए। मैं निशाना बन चुक कहां। पर अलेकसाई एक चिट्टे संगने बदल विच लोप होन विच सफलो गया। ते इस तरह उसने आपना पिछा करन वालयानू मगरों ला दिता। जखमी हवाई जहाज दियां थरकना ओ आपने सारे वजूद रही मैसूस कर रहा सी। ओ सोच रहा सी इंजननों नुकसान किते पुझ जाए। हवाई जहाज किन्नी कुदेर हवा आवेच रह सकदा है। की पेट्रोल दी टैंकी फट जाहेंगी। अलेकसेई एना स्वालां बारे एना सोच नई सी रहा जिनना इना नु मैसूस कर रहा सी। उसनु लगदा सी के ओ ऐसे डाइनामाइट उते बैठा है जिसदे तोडे नु पहला ही अगलाई जा चुकी है। उसने अपना हवाई जहाज पिछे नु मोड़या ते आपनिया सफाँ वालनु चल पया। तांके उस दिया अस्तियां था उस दे अपने लोक दबाउन अंत जल्दी ही आ गया। इंजन रुक गया। हवाई जहाज तिलक दा होया जमीन वाले जान लगपया। इस दे हेठां अथा सागर्दियां सले टी हरियां लेरा वांग जंगल ठाठा मार रहा सी। चलो तामी कैदी ता नहीं न बनालया जामांगा। एसी ओ विचार जड़ा पाइलट दे दिमाग विच्चों लंगया। जदो नेडे तो नेडे दे दिरखत मिलके एक सार रस्ता बनोंदे होए उस दे हवाई जहाज दे हेठों दी दोड़ दे लंग रहे सन। उसने सैज सुबावक ही मैगनेट बंद क पी सुटन वाला तमाका सुनाई दिता ते अख पलकारे विच्च सब कुछ अखा अगों अलोप हो गया। जिमें के उसने ते उसदी मशीन ने हनेरे निग्गे संगने पानी विच्च तुबी ला दिती होवे। ताना वाले सदी पुराने फर्दे द्रखत उपर दी डिगदा होया, ओ इस दिया तानिया उतनों तिल्क के हेठां बर्फ दे वड़े सारे टेर होते जाड़ेगा। इसनाल उसदी जान बच गई। अलेकसाई नू नहीं याद के ओ किन्नी देर होते बेहोश ते बेहरकत प पर उसदा सरीर बर्फ विच पकी तरह गड़्या गया लगदा सी। पैरा हेठ बर्फ किर्च किर्च कर दी ते उच्ची उच्ची गुर्राहट नाल किसे दे साल एंदी अवाज सुनी। जर्मन ने उसनू एकदम ख्याल आया। ते उसने अखां खोलन दी उच्छल के खड़े ओ जान दी ते आपनी राखी करन दी तीबर इच्छा नू दबा आलया। ते सोचन लगा। आखर कैदी बन ही गया हां। जर्मन तुर्दा होया उसने नेडे आया। अजीव जही तरा उसने हौका परया। अलेक से इनू एकवरी फिर उसने मूँ विच्चों बदबूदार सा आउंदा मैसूस होया। उसनू पता सी के जर्मन सिर्फ एक ह ते इस करके उसनू बाच निकलन दा मौका मिल सकदा है। जे ओ एकदम उचल के खड़ा हो जाए ते इस तो पहला के ओ जर्मन आपनी बंदूग तक हाथव दाए ओ खोद उसनू गले तो फढ़ ले। पर ए बड़े त्यान नाल ते बे हाद शुद ताई नाल करना पवेग आपनी पुजीशन बदले बिना अलेकसेई ने हौली हौली आपनियां आखां खोलीयां ते आपनियां अद मीटियां पलकां थानी उसनू जर्मन नहीं सगों एक पूरी जई जत दिखाई दिती। उसने आपनी आखां होर चौडियां करके देख्या ते एकदम उणना नू विश्व परसिद रचना असली इंसान दी कहानी दा दूसरा पाग अज ए नहीं रब राखा।